जी जय गुरु जी आंटी।
जय गुरु जी।
अभी
जी अंकल जी।
जी अभी शुरू कर सकते हैं।
जय गुरु जी। और गुरु जी आपके चरणों में सादर प्रणाम और आई हुई सभी संगत को प्यार भरी नमस्ते। गुरु जी आपको भी प्यार भरी नमस्ते। संगत जी, आज फिर गुरु महाराज ने इतने सुंदर पावन ये हमें घड़ियां दी हैं सत्संग शेयरिंग की, जो प्रथा गुरु जी खुद स्वयं शुरू करके गए थे, जिससे ना केवल गुरु जी की वड्याई होती है पर हमें गुरु जी के प्रति प्यार बढ़ता है और फेथ बढ़ता है। तो आज हमारे साथ निधि आंटी हैं जो अपनी जर्नी गुरुजी के साथ जो रही उनकी सभी संगत के साथ शेयर करेंगी। तो Multilingual ग्रुप की तरफ से, अपने सुरेश अंकल की तरफ से और सभी Multilingual ग्रुप के जो सेवादार टीम है सभी की तरफ से सभी संगत का स्वागत है और निधि आंटी आपका बहुत बहुत स्वागत है। हम सभी आपको सुनने के लिए बेताब हैं, इंतजार कर रहे हैं कि आप अपनी ब्लेसिंग्स हम सब के साथ शेयर करिए। आइए आंटी, गुरुजी की ब्लेसिंग्स हम हमारे साथ शेयर करिए। Welcome Nidhi aunty.
Thank you so much. I hope I'm audible, audible enough.
Yes, very very clear, please go ahead.
Thank you so much. शुक्राना मालिक का, बहुत बहुत शुक्राना अंकल का, जिन्होंने मुझे मौका दिया इतने बड़े ग्रुप पे अपनी ब्लेसिंग्स शेयर करने का। Actually it's a very overwhelming time for me because मालिक के बारे में कुछ भी कह पाना बहुत ही एक uh, मुश्किल काम है, लेकिन definitely I feel very blessed, very very blessed, and so are all the people, all the sangat of I guess the entire world at the moment, कि मालिक ने हम सबका हाथ पकड़ा और हमें इस काबिल समझा कि हमें अपने साथ जोड़ा उन्होंने। तो I will start my satsang with thanking my sister in law, जिन्होंने uh, हमें गुरुजी का द्वार दिखाया। It was back then in 2005 and uh, हम लोग भी बहुत ही नाइव थे, छोटे थे और uh, सिर्फ ये मतलब सिर्फ सुन के गए कि अच्छा कोई हैं जो बैठते हैं, कल्याण करते हैं, बाबा जी हैं, और इतना पता नहीं था गुरुजी के बारे में। बट um, मेरे sister in law Madhu Kishwar, who is a very very devoted sangat of Guruji, वेरी ओल्ड संगत उनके साथ हम जा पाए एम्पायर स्टेट और Guruji was there very much there sitting and हम लोग अपने वही क्वेश्चंस के साथ दिमाग के अंदर कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ लेते हुए कि अच्छा पहुँच गए अच्छा कैसा है अच्छा you know just like a normal person normal human that okay अपने दिमाग के अंदर ही क्वेश्चन आंसर्स करते हुए पहुँच गए, मैं और मेरी जुठानी दोनों। और हम लोग जैसे एंटर कर रहे तो वहाँ पे तो नीचे एम्पायर स्टेट में who who were there मतलब all the VVIPs I guess uh, were sitting there uh, very close to Guruji. And we as a normal people, commoners, we were like kind of uh, into our minds that, okay, this is the place. And uh, अंदर गए और uh, हमारे साथ और भी बहुत लोग थे जो बॉम्बे से आए थे और उन लोगों को जैसे वो सेवादार अंदर ले गए दीदी के साथ और मैं और मेरी सिस्टर इन लॉ मेरी जेठानी हम लोग वहीं स्टेयर्स पे रुक गए। और हमें एक सेवादार अंकल ने कहा कि आंटी आप लोग ऊपर जाइए। ये 2005 की बात है। और हम लोग ऊपर चले गए। ऊपर जाके हम लोगों ने देखा कि शब्द गुरबानी चल रही थी और बहुत सारे लोग वहाँ बैठे हुए थे and everybody were in meditative mode. And thanks to him again कि उस वक्त भी शायद इतनी मालिक ने हमें क्षमता दी होगी कि we could relate and coming from a Sikh family, I relate with Gurbani a little um, more. So I could gather that, okay, this is a very serene place and uh, everybody is doing medit- meditation and what an aura. यही चीजें झूठ नहीं है यही चीजें थी फ़र्स्ट टाइम जब हम लोग गए दिमाग के अंदर यही चीजें थी पर नो डाउट ऑरा बहुत अच्छा था सब कुछ बहुत अच्छा था and we kept our things incline that okay you know अभी हमें भी बुलाएँगे अभी हमें भी बुलाएँगे हम लोग दिमाग में अपने यही सोचते रहे कि अब हमारी बारी आएगी अब हमारी बारी आएगी हम भी गुरु जी से मिलेंगे। और हम लोग ऊपर बैठे रहे और लास्ट में जब हमारी बारी आई और हमें थोड़ा सा पैनिक होने लग गया था ऑनेस्टली स्पीकिंग कि इतनी संगत बैठी है नीचे हमारी बारी कब आएगी अब तो संगत का टाइम खत्म हो जाएगा अब तो लंगर शुरू हो जाएगा हम कब जाएँगे गुरु जी से मिल ही नहीं पाएँगे you know like a very very normal person would think that way. और uh, जब हमारी बारी आई फाइनली हम लोग नीचे गए तब भी बहुत uh, संगत बैठी हुई थी और uh, मैं सिर्फ अपना एक्सपीरियंस में बताऊँगी जो मेरे दिमाग में चला। मेरे दिमाग में आया कि इतने लोग हैं और मैं इतनी पीछे खड़ी हूँ और गुरुजी को कैसे you know approach कर सकें और एक्चुअली वहाँ पहुंचकर आदमी नम हो जाता है। आप जितने मर्जी क्वेश्चंस दिमाग में लेके जाएं, जो मर्जी कर लें, लेकिन उनका ऑरा ऐसा था कि आप, I froze completely and I just looked at him and nothing, and he was in his signature pose sitting, uh, एक पैर के ऊपर पैर रख के, और उन्होंने कुछ नहीं, उन्होंने सिर्फ ऐसे आगे इशारा करा कि आप आगे चले, और हम लोग आगे आके हम लोगों ने लंगर किया और हम लोग आगे ली, कुछ नहीं कह पाए, कुछ बात नहीं हो पाई। That was my first encounter with Guruji Maharaj. और, अ, आज मैं ये समझती हूँ कि हमारा कॉल नहीं था, मालिक ने उस वक्त ब्लेस करना था, कोई रीजन रहा होगा, क्योंकि 2005 के बाद हम लोग दोबारा नहीं जा पाए, because I, uh, we used to stay in a joint family and that time, you know, something happened that we came back, and Empire Estate was a very secluded place at that time. Nobody knew much about that place. So, uh, you know, that was all kind of a thing in our family that, okay, you know, uh, अब कहाँ बाबास के पास चल पड़ेंगे और what not. And there was a big uh, discussion about this, that, and we couldn't, we couldn't go आगे। और उसके बाद हम लोग रिकनेक्ट हुए again, my I and my sister in law, my जेठानी, हम लोग फिर रिकनेक्ट हुए गुरुजी महाराज के साथ 2013 में। 2013 से लेके आज तक ऐसा कोई दिन नहीं है, कोई ऐसा पल नहीं है जब, अ, मालिक ने ये नहीं जताया हो, मालिक ने ये हमें नहीं संभाला हो कि मैं ये कह सकूं कि हमारा कोई भी दिन उनके बिना निकला हो, पॉसिबल नहीं है। बहुत ही, अ, सिंपल गुरु हमें बहुत सिंप्लिसिटी से मिल गए शायद। अ, कोई, अ, एज सच गुरु जी के साथ if and buts coincidences नहीं है, कोई प्रोटोकॉल नहीं है कि आपको क्या करना है। All he wants us to be a good human being and do our things. उनकी बताई बातें शायद इतनी सिंपल हैं, अ, संगत जी कि अगर हम उन बातों को रियली थोड़ा सा भी अपनी डेली, अ, लाइफ के अंदर हम उनको इंक्लूड कर लेंगे तो I think हम बहुत अच्छे ह्यूमन बन पाएंगे। Even today I'm learning, I'm learning every day, and every day is a blessing with him. Every day is a miracle with him. I think हम लोग आंख खोलते हैं अपनी तो ये उनकी ब्लेसिंग है कि हम आंख खोल पा रहे हैं। तो अगर हम हर रोज सिर्फ ये छोटी-छोटी चीजें देखें ना कि मालिक ने हमें कितना कुछ दिया है, how he is making us a better human being, a better soul, तो कहना बहुत ही मुश्किल है कि उनके बारे में क्या ही कहें। मुझसे रिलेटेड तो मेरी, मुझे लगता है मेरी पूरी लाइफ is a miracle with him. Huge blessings, huge blessings. सबकी लाइफ के अंदर अप्स एंड डाउन्स होते हैं, मेरी लाइफ में भी रहे, हर तरीके का स्ट्रगल रहा, पर uh, मैंने हिम्मत कभी नहीं हारी। I always looked at him. Sorry, पर मुझे यही लगता था कि आप देख रहे हो ना गुरुजी, आज भी यही लगता है। तो जैसे मैंने कहा कि उनके लिए कहना चीजें बहुत मुश्किल है, बहुत मुश्किल है। ये अपना सबकी अपनी पर्सनल जर्नी है कि किसको कैसे ब्लेस करना है, किसको कैसे, वो जानते हैं। तो आपको कभी भी घबराने की जरूरत नहीं है। आपको सच्चाई से, अच्छे भाव से, he is listening, he is listening everything, he is watching over us. हर पल, हर पल वो हमारे साथ हैं, हमें देख रहे हैं, हमारे भाव जानते हैं, सब कुछ जानते हैं। छोटा सा एक अपना एक सत्संग मैं आज का शेयर करूँगी ज़रूर, क्योंकि बिल्कुल रीसेंट है, सुबह की ही बात है। तो I wanted to keep a Sukhmani Sahib ji का पाठ गुरुद्वारा में। For the time being I am in Dubai and my daughter is visiting me from Australia and by Guruji's grace उसका हमने uh, शादी फिक्स करी और मेरा बहुत दिल था कि uh, वो आ रही है तो वो ब्लेसिंग्स ले और जा पाए एंड मैं सुखमनी साहब का पाठ रखवाऊँ। बहुत ज़्यादा दिमाग के अंदर था और बार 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 सारे सत्संग भी सुखमनी साहब जी के आ रहे हैं और सब कुछ आ रहा है, तो I was like okay let's go, but we went and actually I saw the book myself that it was overbooked. The dates she is visiting, it was completely completely packed. फिर भी I requested the manager, I I said uncle कहीं भी आप हमें स्क्वीज कर सकें तो प्लीज़ आप लेट मी नो, क्योंकि she is visiting for a very small time and I really keen कि वो ब्लेसिंग्स ले मालिक की। और ही वाज लाइक ओके हम आपको बताएँगे आंटी, पर दो तीन दिन निकल गए, कोई फ़ोन आया नहीं and I was like I am late क्योंकि अभी तक फ़ोन नहीं आया तो मे बी मैं नहीं रख पाऊँगी उस टाइम पे। फिर भी मैंने उनको ऑप्शंस दी कि आप इस पर्टिकुलर डेट पे ना करके हम आगे पीछे कर ले, हम दो दिन पहले भी मैं कर लूँगी, जो भी आपको टाइम सूट करे। आप बिलीव करें संगत जी, मैं घर आ गई, मैंने एंड मैं अपने आप से ही कॉन्टेम्पलेट कर रही हूँ, अपनी डॉटर को कह रही हूँ कि you know maybe he wants us to do Sukhmani Sahib by ourselves at home, you know, never mind, we'll sit together, um, I'll make the halwa prasad, we'll do with him. अपने आप को ही जवाब दे रही हूँ, अपने आप को ही क्वेश्चन आंसर्स अपने आप से ही कर रही हूँ।
And early in the morning itself, the manager of the Gurdwara Sahib, uh, he called me and he's like, uh, तो आंटी आप कब रखना चाहते हैं सुखमनी साहब का पाठ? And I was like, uncle कभी भी, कभी भी, आप जो भी डेट आप दें, आप नाइनटीन्थ का दीजिए, आप ट्वेंटियथ का दीजिए, आप, आप कभी भी दीजिए, मैं वहाँ पहुँच जाऊँगी, बस मुझे पाठ रखना है। तो वो calmly he is asking me, no, tell me when do you want to keep it? And I was, I'm looking at Guruji, I said, really? Okay. Then I, I told him that, uncle, thank you so much. मैं इस डेट पे, इस टाइम पे चाह रही हूँ। एंड आप बिलीव करें, अनबिलीवेबल कि packed schedule. I saw it. I mean, मैंने अपने खुद से उनकी डायरी में देखा कि कोई अवेलेबिलिटी थी ही नहीं। And that's how he, he मेरा मतलब ये शेयर करने का ये है कि वो कैसे आपकी एक छोटी सी थॉट को भी ऑनर करते हैं। अगर आपका भाव अच्छा है, आप जेन्युइनली उनसे कनेक्टेड हैं, तो वो आपकी छोटी सी छोटी बात का भी ध्यान रखते हैं कि ओके, सो ब्लेसिंग्स तो इतनी है कि शायद हम सुबह से लेकर रात तक उनका गुणगान करेंगे तो कम पड़ जाएगा। तो हर एक के साथ, not with me, I think everybody whosoever is connected with Guruji is a blessed soul. Uh, मैंने मालिक से पर्सनली, ऑनेस्टली स्पीकिंग, अभी भी मैं उन्हीं के साथ बैठी हूँ, he is listening everything. मैंने कभी कुछ नहीं मांगा। मैंने ज़रूर एक बारी किसी एक बहुत ही खूबसूरत सोल के लिए कुछ मांगा था, और ये कहते हुए कि गुरुजी आप, मेरे को आप पे इतना ज़्यादा ट्रस्ट है कि I want her also to believe that how strong my guru is. So treat her. And, uh, that was the day, and even today, and I'm sure आगे भी तो आप मालिक से कुछ मांगे नहीं, आप जब फर्मली मानते हैं कि he is there with you 24/7, he is looking after you, your family, everything. आप उनके हाथ में जब सारी चीजें दे देते हो तो आपको घबराने की जरूरत ही नहीं है, आपको घबराना है ही नहीं। सिंपली, सिंपली उनकी छोटी-छोटी बातें जो कि बहुत लार्जर देन लाइफ नहीं है, अगर हम डेली लाइफ में अपनी उन चीज़ों को इम्प्लीमेंट कर पाएँगे तो हम ज़रूर एक बेटर ह्यूमन बीइंग बन पाएँगे, जो कि यही वो हमसे चाहते हैं। उनके दरबार में कोई चढ़ावा नहीं है, कोई फैंसी चीज़ें नहीं हैं, कुछ भी नहीं है। It's just that कि आप be a better human being, सबको साथ में लेके चलें, सबके साथ प्यार से रहें, अपनी ईगो, अपनी सेल्फिशनेस को हमें ड्रॉप करना है। सेल्फलेस लव और respect, belief, faith, the small things which we just need to focus on. And then uh, I'm sure the journey is beautiful, and the journey is beautiful for everyone. Whosoever is connected with Guruji Maharaj is a blessed, blessed person. And what else? I mean, I can share so many things. छोटी सी छोटी, बड़ी से बड़ी, हर चीज, हर बात उनसे कनेक्टेड है। आप और क्या ही बोलूं, मतलब मालिक की मेहर इतनी है, उनके देने में कोई कमी नहीं है, हमारे लेने में कमी हो सकती है। उनके साथ कोई क्वेश्चन नहीं है। आप उन्हें थोड़ा सा प्यार करेंगे, वो आपको बहुत सारा प्यार करेंगे। तो बस उनसे प्यार ही करें, उनकी संगत से प्यार ही करें और अपनी जर्नी में हम आगे बढ़ेंगे, ऐसे ही एक साथ बढ़ेंगे। And it's such a beautiful platform now that we can connect with each other, we we can hear out so many things and medical ailments और ये सारी चीज़ें तो uh, हैं ही, मतलब ऑब्वियसली ही नोज। जैसे एक टीचर को पता है कि uh, एक स्टूडेंट कहाँ वीक है, किसकी किस स्टूडेंट की क्या स्ट्रेंथ है, किस स्टूडेंट की क्या वीकनेसेस हैं, तो टीचर नोज ऑल। तो गुरु महाराज से तो कोई बात छुपी नहीं है। अगर मैं ये बोलूँ कि I am hundred on hundred, तो no, I am learning every day. I guess every day is a new learning for me. Every day I am learning new thing. I am, आज भी मैं यही कहूँगी कि I am like an empty vessel. अभी मुझे बहुत कुछ सीखना है और मालिक मुझे इस काबिल बनाए कि मुझसे कोई गलती ना हो, मेरी वजह से किसी का दिल ना दुखे। अपनी क्षमता में एटलीस्ट मुझे इतनी पेशेंस मालिक बख्शे कि कोई मुझे कुछ बोले भी तो मेरा रिएक्शन ना हो। बहुत मुश्किल काम है, पर अगर प्रैक्टिस करेंगे तो आ जाएगा, आएगा धीरे धीरे। यही छोटी छोटी चीजें हैं संगत जी, और कोई बहुत बड़ा तो मेरे ख्याल से गुरुजी ने हमें कोई ऐसे रूल्स एंड रेगुलेशन उनके साथ कभी रहे नहीं हैं। हाँ, मैं ज़रूर बोलना चाहूँगी आज की डेट में कि आ, हर इंसान की जर्नी अपनी है। We should not compare one each other, like okay किसी को, और ना ही हमें क्वेश्चन करना चाहिए। मे बी किसी एक्स बंदे की जर्नी में उसको किसी और तरीके के एक्सपीरियंस हो रहे हो या उसकी टेलीपैथी डिफरेंट कनेक्शन पे हो या जो भी हो। I think we do we should not question anybody's belief system or faith system. Like, uh, to be very honest with everyone, इतने सालों में आज तक मुझे कभी मालिक का सपना नहीं आया। मैं नहीं बोलूंगी कभी कि ओ गुरुजी मेरे सपने में आए और उन्होंने मुझे ऐसा बोला, बट हो सकता है कि मेरे साथ कोई और हो जिसको कि उन्होंने वैसे ब्लेस करना हो सपने में आके। तो हर इंसान की अपनी जर्नी है, आप अपनी जर्नी में फर्म रहिए और एज अ गुरु संगत we should support each other, we should honour every word of his saying, at least try and honour कि जो उन्होंने कहा है हम उस चीज़ पे चल सकें, हम आगे बढ़ सकें और सबको साथ लेके चलें। क्योंकि गुरुजी, uh, obviously used to believe that okay, even today he, he loves it कि अगर आप संगत बढ़ाते हैं, आप बताते हैं किसी को उनके बारे में, आप जोड़ते हैं संगत, और that's it. और what else can I say? I mean, these are few things I guess we should, and we all are, we all are so loved by him, and we should be thankful and grateful, and we all are so blessed that he's there. He's there in our lives and he's taking us further. और ऐसे ही मालिक सबको, सबको सबदा भला, सबको एक साथ हमेशा रखें और सबके लिए आगे बढ़ाएं और सबका बहुत बहुत कल्याण करें। और कोई छोटा नहीं है, कोई बड़ा नहीं है मालिक के दरबार में। अ, आप भी बैठे हैं, मैं भी बैठी हूँ, और भी कोई बैठा है, और कोई वीवीआईपी भी बैठा है, तो उनके आगे तो सभी एक समान है, कोई छोटा बड़ा नहीं है मालिक के दरबार में। आप बस उनसे सच्चे दिल से, सच्चे भाव से उनसे प्यार करें, उनकी तरफ देखें और ऐसे ही आगे बढ़ें। अ, that's it. And मुझसे कोई गलती हुई हो कुछ बोलने में, this is the very first thing, first time I'm sharing a satsang on such a, such a big platform. So I'm grateful to Suresh uncle and this group also that, um, उन्होंने मुझे इस लायक समझा कि मैं आके कुछ बात शेयर कर सकूं।
Nidhi aunty, uh, nine two thousand five से आपकी जर्नी शुरू हुई and like you said it's such a beautiful journey.
या Yes.
Uh, it would be so nice if you could share with us any experiences that you know further strengthened your faith or are such your wonderful memories with Guruji, his, uh, mercy on you, his blessings on you. We would be very happy to hear any um, experiences of yours. We, आज का आपने बताया about the Gurdwara, really inspiring कि Maharaj is always listening.
Uh, ji, या
And uh, even if things are not working out in our favor, we, we just cannot forget that.
Absolutely.
And so when you share this, it, uh, you know, strengthens the faith of many sangat who are listening.
Absolutely.
वो जो इंतजार कर रहे हैं महाराज की मेहर का, they know that uh, he is listening. So अगर आप और भी कोई अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करें, it would be really wonderful.
Aunty मेरे एक्सपीरियंसेस मैं आपको क्या ही बताऊँ, मतलब मैं I lost my parents when I was quite young and उस वक्त आप समझें कि as a youngest child and your parents not being there, वो ना एक बहुत ही एंजाइटी और बहुत अजीब सी डिस्टर्बेंस थी लाइफ के अंदर। और uh, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है कि ऐसे मुझे लगा कि एक बारी मैं संगत सत्संग पे बैठी हुई थी and I'm I'm still very close to my mother. Like um, after Guruji, if I look at somebody, I look at my mother. So uh, आप मानेंगे गुरुजी के इतनी मेहर है, मतलब मैं कहती हूँ ना जबकि वो एक एक बात ऑनर करते हैं आपके जो दिल के अंदर चल रहा है, जो आपके दिमाग में चल रहा है। वैसे गुरुजी महाराज के साथ दिमाग तो चलाना ही नहीं चाहिए। मैं इतना तो मैं आज कहूँगी कि आप अपना दिमाग छोड़ दें, आप सिर्फ दिल से और अपने सच्चे भाव से अगर मालिक को अप्रोच करेंगे तो he is always always there. I guess जहाँ आपके question answers if and buts नहीं आने चाहिए उनके साथ, उनके साथ every day is a miracle, every second is a miracle. And तो मैं सत्संग में बैठी हुई थी और मैं I really used to cry a lot at that moment. I मतलब every second day I I used to miss my mother like crazy. And uh, मुझे हमेशा ना that was a anger in me, you know, that why, why, um, uh, why she left so early. I mean, very close, very thick with my mother. So Guruji ने मुझे uh, जैसे एक रील चलती है ना, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, जैसे रील चलती है तो मेरे वहाँ पे गुरु गुरुजी महाराज का स्वरूप था सत्संग पे, और गुरुजी महाराज के स्वरूप के अंदर आप मानेंगे एक ऐसे रील जैसे चलती है, स्विच होती है, गुरुजी का स्वरूप जो था वो, और उसके बाद गुरु नानक जी का स्वरूप आया, और उसके बाद मेरी मम्मी का पिक्चर उस फ्रेम के अंदर, and it kept shuffling. It's like okay, Guruji, Guruji and Guru Nanak ji and Mama and Guruji and Guru Nanak ji and Mama. And that was his way of telling me that no, don't worry, I'm there, you know, मेरे में देख, मुझे देख।
और वो दिन है और आज का दिन है आंटी, ये सच है कि मतलब I am a change person all together. I have learn so much with him, with such good good संगत, सत्संग। मतलब गुरुजी ने हमें इतना प्यारा परिवार दिया है, इतना प्यारा परिवार दिया है कि हो सकता है आपकी रिश्तेदारी में, आपके बहुत क्लोज रिलेशंस में कोई आपको let down कर दे। We are very humans, but as a sangat, as a संगत परिवार, मुझे नहीं लगता कभी आपको कोई let down करेगा गुरुजी के संगत परिवार में कि आपका इतना कहना कि वो आप भी, आप भी गुरुजी, मतलब इतना ही बहुत है। The moment they, uh, you tell them that okay, you also follow Guruji, इतना ही बहुत है। People are, sangat are so there for you, you know. So Guruji के साथ एक्सपीरियंसेस, मेरे पर्सनल एक्सपीरियंस, उनके मिरेकल्स, तो मैं आप क्या ही बोलूं। मेरी डॉटर का बहुत पर्सनल एक्सपीरियंस है, उसकी शादी का बहुत, अ, जो फिक्स हुआ वो एक्सपीरियंस है मालिक का। उसने बाहर पढ़ने जाना था तो जॉइंट फैमिली के अंदर आपको पता है थोड़ा सा कंपैरिजन्स होते हैं, कंपटीशन होता है, तो, अ, गुरुजी उसके आए, मतलब हमारे बच्चे भी कनेक्टेड हैं। ये भी मालिक की कितनी मेहर है कि आज की डेट में यंग बच्चे भी कनेक्टेड हैं। और the switch from the parties to the satsang, the switch from you know spending your special days with him, with the sangat, this switch and the journey and the road which he's taking us on is such a wonderful journey. So, uh, personal experiences as such, मैंने जैसे आपको बताया कि 2005 में we are blessed enough कि we could go and, uh, meet him in person when he was very much in his physical form. But then there was a stop for us. वो भी I am sure गुरुजी मालिक को पता था और पता होगा, वो तो जानी जान है, उनको पता था कि मैंने कब इन बच्चों को बुला के किस लिए ब्लेस करना है और फिर मैंने कब इनसे क्या चीज़ करानी है, मैंने कब, अ, किस तरीके की सेवा लेनी है इनसे। तो every, I guess every, uh, day is a new satsang and a new experience. और जैसे मैंने कहा हर इंसान का डिफरेंट है। मेरा तो मैं, अ, maybe I'm short of words, I, I can't explain it in a plain language that how, how he kind of blesses us or how he has blessed me. But all I can say is that, uh, जब भी कोई छोटी से छोटी चीज होती है, I really used to cry a lot, but आज मैं, मेरे ख्याल से आज मैं बहुत सालों बाद, uh, सत्संग करते हुए वीक हुई होंगी। बट, um, The way he holds you, the way he connects you with the right people in your uh, life, you know. और जिस वक्त एक चीज बहुत जरूरी है जो शायद मैं आज बोलूंगी कि never ever question him when you say that okay surrender is a very big word, कहने में बहुत आसान है ये सरेंडर कर दीजिए। सरेंडर करना इतना आसान होता नहीं है क्योंकि we are, हम प्रैक्टिकलिटी में जीते हैं, हम गृहस्थ आश्रम में रहते हैं, हमें सारे रिलेशंस निभाने हैं। जैसे गुरुजी ने भी हमेशा कहा, उन्होंने ऐसे स्पेशल कभी कुछ कहा नहीं कि आप चलिया रख लीजिए या आप यहाँ के दर्शन करके आइए या आप ऐसे करेंगे तो ऐसा होगा। So that's how I say that he is a very simple guru. हमें बहुत सिंप्लिसिटी में बहुत बड़ा कुछ मिल गया है। महाशिव ऐसे ही नहीं है, मेरे, मेरे को शायद मेरी औकात भी नहीं लगती कि मैं उनको इस तरह बुला सकूं। तो, अ, आप, I'm really, I'm overwhelmed and I'm short of words, uh, at the moment that क्या ही बोलूं, but, uh, this is all I could gather at the moment कि I can share कि मैं उनके बारे में क्या ही बोल सकती हूँ। But, uh, yes, we all should, I guess, uh, just thank him, just thank him and request him कि कभी कोई गलती से भी हमसे गलती हो जाए, जो कि होती हैं, रोज होती होंगी, पर वो बख्शनहार हैं। हम रोज भूल करते हैं, वो रोज बख्शते हैं और ऐसे ही हमें बख्शते रहें, इस काबिल बनाए रखें कि हमारा हाथ कभी ना छोड़े, हमसे, अ, अपनी कही हर बात पे हम पूरे उतरे, हमें इस काबिल बनाएं। और I don't know, I mean इस वक्त ना I am quite blank at the moment कि you tell me, I mean if you have anything in your mind, I can definitely you know, uh, say something, but, uh, th-, th-, this is all, that's, that's it. More, uh, to learn maybe, आगे और जिंदगी में बढ़ना है मुझे। I look at him, uh, and I just यही कहता होता है रोज कि इसी तरह आप आगे बढ़ाएं मालिक और हाथ कभी ना छोड़ें, सबको ब्लेस करें, सबका भला करें और सारी संगत को साथ लेके चलें। That's it. Anything else, auntie?
No, Auntie, Nidhi Auntie, thank you so much. We would definitely, uh, would have been happier if you, uh, would have shared with us. You shared a few things, but more than that, what I could sense was such a, mm, you know, there's so much peace within you, and, uh, there is so much love for Guruji Maharaj. Uh, all that has come through, shining through your satsang. Like you said, you may be short of words, but जो आपके भाव हैं और ये जो ठहराव है, और जो लगाव गुरुजी से है, सबसे बड़ी ब्लेसिंग्स यही मिली हैं आपको गुरुजी से। और टू या
जी बिल्कुल बिल्कुल आंटी बिल्कुल you are bang on right you are so correct you are so correct and I I think I am learning every day every day is a new learning for me believe me every day और अभी मुझे बहुत आगे बढ़ना है हम सबको बहुत आगे बढ़ना है। अभी कुछ नहीं पता मुझे अभी भी लगता है I am I am like a blank paper I still have to improve there's so much to improve in myself and honor him. Like उनकी संगत कहलाना आंटी अपने आप में is a huge thing, is a huge blessing in today's date. And I guess we all, even I mean, आप भी, you are shining yourself. So I guess it's all his grace. It's absolutely his grace on us. And we should connect more, I guess. We should connect more and uh, on a different level. And maybe we could, I could learn something from you, you know? So
There is nothing that we learn, we all are blessed by Guruji. और जैसे आपने कहा, हर रोज एक लर्निंग uh, है और in this journey, this that is why it is a beautiful journey, because Maharaj is the true guru. वो हमें सिखा रहे हैं, every day he is teaching us, and what could be better than that?
absolutely.
Yes, आपने कहा we are blessed, we are all truly fortunate.
Yes.
And आपको भी 2005 में महाराज ने बुलाया, दर्शन दिए, and like you said, he knew that you may not be able to come physically to his darbar for some years, but इसीलिए उन्होंने आपको भरपूर ब्लेसिंग्स दी, जिससे न केवल आपके जीवन में जो भी कष्ट थे थोड़े में निपट गए, I am sure, I am just assuming, but more than that the connect, जिसे कहते हैं ना एक नाम दान जो एक गुरु देते हैं, परमात्मा देते हैं, जब वो मिलता है तो पूरी जिंदगी बदल जाती है।
हाँ जी।
और आपने कितना सुंदर कहा that Guru Maharaj, his expectations of us are minimal.
बस।
He only wants us to be simple, honest and you know lead a good life, good human being आपने याद दिलाया। और try to you know also not only look for blessings for yourself, but also the people who are connected with you. In your heart, you asked Guru Maharaj to bless your friend uh, with good health.
Yes.
So, you know, मेरे को याद आ रहा कि a friend of mine, dear friend, वो खुद ही डॉक्टर हैं और मैं uh, बहुत बार मैंने उनसे कहा कि वो मेरे साथ चलें बड़े मंदिर, बट फॉर सम रीजन वो नहीं जा पाए।
Yes.
There were lots of thoughts going on in his head, not because he didn't want to go, but उनको लगा शायद it is now nearing the end of the road. And I have a firm belief कि नहीं, तो मैंने उनको गुरुजी का स्वरूप दिया हुआ है फॉर लास्ट फ्यू इयर्स, जो उनके वॉलेट में है।
हम्म।
एंड I know गुरुजी की मेहर चल रही है, because for the last many years he may be on the critical list, but he still with us.
हम्म।
And I That's what I keep praying to Guruji Maharaj, आप अपनी मेहर रखिए। So and Maharaj does that कि वो you know anybody जिसकी दिल से हम अरदास करते हैं, Guru ji just blesses them.
बिल्कुल। यस
So जैसे आपने अपनी फ्रेंड के लिए किया, my hands are also folded and my head is bowed and always requesting Guru Maharaj, Guru Maharaj there are people who still need to be here, उनकी अभी भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज पूरी नहीं हुई हैं, सो do have मेहर करिए, बाकी rest whatever you think best Maharaj. So aunty, you know like you said कि um, जब आप वहाँ गई पहली बार तो you became numb.
या
I think जैसे आपने कहा we all experience that because Guru Maharaj की energy so powerful that everything else just pales in comparison और सब कुछ भूल जाता था, सब नम हो जाता था because of his energy being so powerful.
Hmm.
And uh, बस आंटी आपने फिर since you say that you know you are not able to put your blessings into words, we accept that and we thank you immensely कि आप आए और आपने अपनी ब्यूटीफुल uh, जर्नी जो गुरुजी के साथ है चल रही है, and you are just like all of us grateful for every day, every moment. And uh, so I thank you on behalf of uh, Multilingual की तरफ से आपका बहुत बहुत शुक्राना। आई हुई संगत जी आप सबका भी बहुत बहुत शुक्राना। एंड आंटी थैंक यू, जो भी आपने मैसेजेस दिए एक रिमाइंडर था हम सबके लिए to keep the faith.
I hope aunty, I hope, I hope मैंने जस्टिस किया हो इतने बड़े प्लेटफॉर्म के साथ, क्योंकि आप माने कि मेरे को लगता है मैं बहुत ही एक तिनका भर भी नहीं हूँ। मुझे ये लगता है कि मैं तिनका भर भी नहीं हूँ, तो मैं क्या ही उनके बारे में बोल पाऊँगी। बस I, I, but I would end this beautiful satsang on the note that जैसे मालिक ने हमें हमेशा सिखाया कि सत्संग, सिमरन, सबर, शुक्र बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है। वही हम ट्राई करते हैं। और ये इतना खूबसूरत प्लेटफॉर्म अब तो है हमारे पास कि हम कहाँ भी बैठे हुए जुड़े हैं, कितनी बातें हम एक दूसरे के साथ कर सकते हैं, पहुँचा सकते हैं। तो it's a wonderful wonderful thing which you all are doing, and thank you so much for making me a part of this beautiful, uh, platform of yours. I am so so grateful to you and to Suresh uncle and to Guruji for, uh, at least, you know, giving me an honor to be a part of this beautiful group. Thank you so much, Auntie. And just please excuse me for not being able to maybe kind of put so much through it, because it's actually overwhelming for me, believe me.
No aunty, Nidhi aunty, बहुत बहुत शुक्राना आपका। And you know it's nothing to do with us. Guru Maharaj chooses the sangat he wishes कि वो जिस दिन कौन आएगा और अपनी जर्नी शेयर करेंगे। आपने वर्ड्स ज्यादा ना बोले हों, but you have inspired all of us in your very humble, in your very loving way. You have inspired everybody and reminded us what is it that Guruji expects from us. Only love and simplicity. And हमारा एक एंडेवर होना चाहिए to become better every day.
बिल्कुल।
तो yes, so I will thank you and thank Guru Maharaj कि इतनी प्यारी संगत महाराज आप आज आपने भेजी, निधि आंटी हमारे साथ आए। एंड uh, बहुत बहुत शुक्राना महाराज आपका, बहुत बहुत शुक्राना। and Nidhi aunty आपको जय गुरुजी, जय गुरुजी।
Thank you so much, Auntie. Thank you. जय गुरुजी, आंटी। जय गुरुजी।
Host uncle ji, can I request you to हम सबको आज्ञा दिलवा दीजिए महाराज से।
जी आंटी, जी जी।
शुक्राना गुरुजी, आज्ञा दो गुरुजी महाराज, आज्ञा दो।
शुक्राना गुरुजी, आज्ञा गुरुजी। बख्श दो मालिक, मेहर करो, सब पे मेहर करो।
शुक्राना गुरु जी। अनंतम शुक्राना मेरे मालिक।